लूँन नया जनम जो है कैसा पाया जाता है अब बॉट प такая बंक्त से लोगよろमा कि हम चर्ट में भी जाते हैं वचंड को सुनते हैं और बाहर पाड़ेज मिटिंग को भी जाते हैं प्राध्न भी रहते हैं लेकिन हमारा जीवन जो है नहीं बदल हम बिल्कुल वैसे ही हैं पहले हम गाली देते थे अभी भी गाली देते हैं पहले हम चोरी करते थे अभी भी चोरी करते हैं पहले हम चुगली करते थे आज भी हम चुगली करते हैं कोई भी चीज हमारी बदली नहीं है लेकिन हम चर्च में जाते हैं गाने गाते हैं वचन सु तो है अब तक नहीं बदला है है भाई और बैनों बहुत सारे लोग ये सवाल उनके मन के अंदर होगा कि हमारा जीवन क्यों नहीं बदलता है चर्च में जाने के बाद में भी वचन सुनने के बाद में भी गाने गाने के बाद में भी है भाई और बैनों अगर आप चाहते है कि मेरा जीवन बदले मैं नवी सुष्टी बन जाओं तो भाई और बैनों सबसे पहले हमें काम करना पड़ेगा वो काम से अगर होके हम गुजरेंगे तब ही हमारे जीवन में हम नया जनम पाएंगे है बाई और बैनों वो काम ये है कि हमें अपने गुटने टेकने और गुटने टेक के ये कहना है कि प्रभुजी मैं पापी हूँ गुनागार हूँ मैंने बहुत सारे पाप किये हैं बहुत सारी जुट बोले बहुत सारी चुगली किये बहुत सारी हेराफ्विरी किये हैं मु हमारे अंदर आती है, वो हमारे साहिता करती है, कि हमारा जीवन जो है, बदलना शुरू हो जाए, हे भाई और बैनों, काफी लोग ये भी सवाल करते हैं, कि हम तो कोई किसी की चुगली ने करते हैं, हम किसी को गाली ने देते हैं, हम किसी को कुछ ने कहते हैं, फिर हम पापों की माफी क्यों मांगे हे भाई और बैनों हमें पापों की माफी इसलिए मांगनी है क्योंकि दाविद कहता है कि जब मैं अपनी माता के गर्ब में था तब भी मैं पाप में था हे भाई और बैनों पापों से छुडाने के लिए मुक्ति देने के लिए नया जनम देने के लिए प्रभुई शुमसी हमारे जीवन में आया प्रभुई शुमसी इस दुनिया में आया और अब वो आपके दिल में आना चाहता है अगर आप दिल में उसे बिठाना चाहते हो अंदर आने देना चाहते हो तो करना क्या है हमें सिर पाप किए बहुत सारी गलतिया किए मुझे दैया करके शमा कर दे अपने घुन से धो के मुझे पवित्र कर दे जब यह प्राध्दां करते हैं तो हमारे जीवन जो है बदलना शुरू हो जाता है प्रभई शुम fonction हमा मों हमें नई आत्मां को को देता है अपनी आत्मा को देता है वो हमारी सायता और मदद करती है ताकि हम अपना जीवन जो है बदल सकें एबाई और बैनों अपना जीवन बदलने का सिर्फ एक एक तरीका है एक एक मार्ग है वो है प्रभुईश्य मसी एबाई और बैनों वो राजों का राजा प्रभ हुआं को प्रभु ौर सवहार इस रूस्टी को करता उसने अपने पुत्र प्रभुईश्य मसी को हमारे लिए इस दुनिया में भेज दिया ए बयदान नर्क की आग में न चले जाएं उससे बच जाएं इसलिए उसने अपना एकलोता पुत्र बलीदान होने के लिए दे दिया यह बाई और बैनो उससे मारा गया, कुछला गया, बेजती कही गई और उसके मुग के अपर थूका गया लेकिन फिर भी वो चुप चाप रहा सिर्फ इसलिए तांकि आपके लिए मेरे लिए एक वो नय जर्म दे सके, आपके लिए मेरे लिए एक मार्ग बना सके ताकि हम भी पिता के साथ उसके साथ योगों योगों के लिए राज्जी कर सके है भाई और बैनो पुरानी बाते जो है बीट गई है अब सब कुछ नया हो गया है अगर कोई मसी में है तो वो नहीं सुष्टी है पुरानी बाते जो है बीट जाती है और देखो नई बाते हो जाती हे भाई और बेनों अगर चर्च में जाते हो गाना गाते हो वचन भी सुनते हो अगर आपका जीवन ने बदला है अगर आपका पुराना वहवार ने बदला है तो इसका मतलब यह है कि आपको पापों की माफी चाहिए आपके जीवन में उद्धार चाहिए आपके जीवन में प्रभूष मसी की आत्मा चाहिए अगर वो आत्मा आपके अंदर आएगी तो आपका जीवन जो है बदल जाएगा हे भाई और बेनों वचन में लिखा है कि देख मैं तेरे दुआर के बहार आके खट-कटा रहा हूँ अगर कोई दर्वाजा खोल के मुझे अंदर आने देगा तो मैं उसके साथ आके बीतर आके उसके जीवन में काम करूँगा ये भाई और बैनो वो हमारे साथ भोजन करना चाहता है हमारे अंदर आना चाहता है हमारे अंदर रहके वो काम करना चाहता है है भाई और बैनों क्या आप भी प्रभुष मसी को आपके अंदर आने देंगे क्या आप भी नए सुष्टी बनना चाहते हो अगर आप भी नए सुष्टी बनना चाहते हो नवा बनना चाहते हो तो भाई और बैनो आपको करना सिर्फ एक ही एक काम है वो है अपने गुनाओं की माफी माँगना है प्रभु जी मुझे माफ कर दीजिए अपने खून से दो के मुझे पवित्र करें जब ये प्राधना करेंगे तो प्रभु हमारे जीवन को जो है बदल देगा है भाई और कलव करेंदी से दो नए ख Efendimiz करги है झाल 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 थाम प्रभु पो से पार्स प्राधन की म stora जीपना है झाल कि र화ल के खिलते गो है व झाल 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 झाल